Hey guys, very good morning, welcome to my youtube channel घूमो बेफिकर और इसी बेफिकरी में आज हम experience करने वाले हैं एक adventure activity, river rafting in रिशी केश इस वीडियो में आप excitement और entertainment तो देखेंगे ही साथ में आपको मिलेगी full information about river rafting river rafting का कितना खर्चा आता है, कब river rafting करनी चाहिए, कैसे करनी चाहिए, तो बने रहे हैं वीडियो के enter और ये देखें flow मेरको तो अभी से ही excitement हो रहा है, आप जुड़े रहे हैं, ये हमारी team ready है, तो चलते हैं अपन river rafting करने तो सबसे पहले river rafting की starting होती है गंगा मया के जैकारे से को सबस्क चाहिए, करना मया करने ही घद रहे है में। funktion तो स्वड़ें निद्टर्ण को बगि गाण शिआर्ण काहिए, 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 काहिए परवर्ड और स्टप गाइस तो कैसा था रैपिड? बहुत बड़े अगें हाइफाइब वूूूू। वूू। वूू। यह गया हमारा पहला रैपिड आर यो एकसाइटेट? कैसा लगा आपको आप सूचिया आपको देखने में इतना अच्छा लग रहा है तो हमें वहाँ पे करने में कितना एक्सपीरियंस कितना एकसाइटमेंट आ रहा होगा और यह भी आप एकसाइटमेंट आप भी ले सकते हैं तो मैं आपको बीच बीच में बताता रहूँगा सारी इन्फोरमेशन की राफ्टिंग कैसे बुक करें आप रिषिकेश में आप ऑन-लाइन औ ऑफ्लाइन दोनों तरीके से राफ्टिंग बुक कर सकते हैं ऑन-लाइन के लिए आप गूगल पे जाएंगे तो आपको बहुत सारी लिंक्स मिल जाएंगे और ऑफ्लाइन तो आप जैसे ही रिषिकेश में एंड्रि करते हैं आपको बहुत सारे canopies, hoardings, shops दिख जाएंगी पर आप किसी से भी ऐसे book ना करिएगा क्योंकि rafting में safety और एक main concern है अगर आप ऐसी किसी से book करते हैं तो वो आपके लिए safety के साथ compromise हो जाएगा तो मैं आपको recommend करूँगा जब आप तपोवन में जाते हैं तो वहाँ पे आपको कुछ shops मिलती हैं जो की authorized और licensed rafting वाले हैं आप उनसे ही book करें राफटिंग बुक करने के बाद आपको लेके जाया जाता है rafting starting point पे और starting point पे आपको एक 20 रुपीज का nominal charge देना पड़ता है entry point के लिए और rafting points के लिए मैं आपको बता दू राफट रिशी केश में दू जगे से rafting start की जाती है एक जगे है शिपरी road दूसरा है नीलकंड महादेव road तो शिपरी road से जो rafting start की जाती है वो comparatively अच्छी है तो मैं आपको suggest करूँगा कि आप जो अपनी राफटिंग है शिपरी road की तरफ के लिए ही बुक करें रिशी केश में राफटिंग के लिए तीन केटेगरीज है 9 km, 16 km and 24 km तीनों के चार्ज अलग-अलग है 9 km के लिए आपको 500 रुपीज 1600 के लिए आपको 800 रुपीज और 24 km के लिए आपको 1200 का चार्ज देना मैंता है और इसमें तो सबसे बैस्ट है परसनली मुझे 16 km वाली पसंद है उसमें लग-बद आपके 8 रैपिट्स आते हैं और आपका बहुत अच्छा टाइम स्पैंट होता है बहुत पुछ आपोस में थ्रिल मिलता है तो मैं कमंड करूँगा आपसे कि आप 16 km के लिए जाए फावर्ड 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 बुकिंग करने के बाद आपको ले जाया जाता है स्टार्टिंग पॉइंट पर वहां आपको आपका इंस्ट्रक्टर ब्रीफ करता है about the signals, about the signs, about the commands कि क्या आपको command दी जाएगी और आपको उसमें कैसे एक्टर ना है यह जो आप इसमें सुन रहे थे forward, backwards, stop, वो उसी का एक हिस्सा है actually आपको ही यह बोट को सेल करवाना पड़ता है तो अगर आप उस commands को आँसे नहीं सुनेंगे तो वो आपकी नाव बलट सकती है, रुख सकती है तो इसको अच्छे से समझ लेना चाहिए पीश में पीश में पैडल मार रहे है वो भी इतना एजी नहीं है यह चीज नहीं है बच्चों की जान निकल जाती है अच्छे अच्छों की अच्छों की रिशीकेश पे राफ्टिंग केबल मानसून को छोड़ के throughout year स्टार्ट रहती है पर जो पैस टाइम है वो सेप्टेमबर टू नवेंबर है इस टाइम आपको जो वाटर मिलेगा वो वाइट वाटर राफ्टिंग भी कहा जाता है और बहुत क्लीन वाटर रहता है बहुत अच्छा फ्लो रहता है वाटर का थंड भी उतनी नॉर्मल होती है इस बार सेप्टेमबर से नॉर्मल के बीच में राफ्टिंग करके देखिए बहुत मज़ा है जब आप स्टार्टिंग से बैठते हैं तो एक आपको अलगी डर लगता है एक अलग डर का एसास होता है क्या होगा कैसे होगा मैं डूम न जाओं पर बाद में जब आपके पास एक दूब आपके रैपिट निकलते हैं तब आप उसको इंजॉय करने लगते हैं एक फील आने लगता है और जब थंडी थंडी लहरे आती हैं तो उसका तो क्या कहना वाह चलो किसको जाना अभी जाना किसी को निकलने के बाद जब एक प्लेइन बॉटर आता है जहां पे सेफटी रहती है वहाँ आपका इंस्ट्रक्टर आपको नीचे उतरने के लिए भी गयता है अगर आप कमफर्डेबल है तो नीचे भी जा सकते हैं और मेरी माने दो आप जरूर जाएगा बहुत अच्छा लगता है बहुत अच्छा फील आता है नीचे जाके एक तुम ठंडी ठंडी लहर पानी में और हमें रिलैक्स होता है क्योंकि हम यह पैडल चला चला के भी बहुत ठक जाते हैं और यह जो राफ्टिंग बोट के साथ एक छोटी सी बोट जिसको कयाक कहते हैं यह आप हमारे साथ देख रहे हैं यह एक्चुली हमारे ही सिक्योरिटी के लिए है इसलिए मैंने आपको कहा था कि जब भी आप बुक करें राफ्टिंग तो किसी अच्छे एजेंट से बुक करें अच्छे लाइसेंस अथोराइस्ट एडवेंचर से बुक करें जिसलिए हमें सेफटी का एक एक एक्स्ट्रा प्रकॉशन मिलता है इसका काम बहुत अच्छा है अगर ये नाव बीच में बलटती है या कहीं कोई इदर उदर चला जाता है तो इनका काम होता है कि ये तुरंत वहाँ पर पहुँचके और उसको सेफली गोड तक लेके आते है और अब आप देखिए कैसे सारे लोग हस रहे हैं, मुस्कुरा रहे हैं, इंजॉय कर रहे हैं और थोड़ी देर पहले तक जब ये स्टार्ट नहीं हुई थी तब ये एकदम घबरा रहे थे कि क्या होगा तो कबराने का नहीं बीडू, बिंदास आने का और इंजॉय करने का वैसे तो इंडिया में आप रिवर राफ्टिंग बहुत जगे कर सकते हैं पर जब बात आती है बैस्ट राफ्टिंग की तो सिर्फ एक ही नाम द्यान में आता है, वो है रिशी केश रिशी केश की रिवर राफ्टिंग नंबर वन है, उसका रीजन है एक तो यहाँ पर पानी का फ्लो बहुत अच्छा है, बहुत फास्ट है, रैपिट्स बहुत ज़्यादा मिलते हैं और एक चीज और है, जो आपको कहीं नहीं मिलेगी, वो है यहाँ का क्लिफ जम, जी हाँ, एक एक एक्टिविटी के साथ एक एक एक्टिविटी फ्री, अगर आप यहाँ पर राफ्टिंग करते हैं, तो आपको फ्री में करने को मिलती है क्लिफ जम, तो चलिए, मैं दिखा भी बहुत शांदार है तो गाइस कैसा लगा आपको मेरा वीडियो कमेंट लिख के जरूर बताएं और अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इसे सब्सक्राइब कर लें बहुत अच्छे अच्छे वीडियो जाने वाले हैं और मैं नहीं चाहता आप से कोई मिस हो जाए थैंक यू फॉर वाचिंग प्लीज लाइक और शेयर थैंक यू